संदीप सिंह को लेकर कांग्रेस और बीजेपी में खींचतान चल रही है। उसे खींच नहीं रहे, धकेल रहे हैं। जी हाँ, संदीप के बारे में बीजेपी कांग्रेस पर और कांग्रेस बीजेपी पर लगातार इल्ज़ाम लगा रही है। पहले बीजेपी ने कांग्रेस पर इल्ज़ाम लगाया, शिवसेना पर इल्ज़ाम लगाया कि संदीप का उनसे रिश्ता है, मगर अब पिछले कुछ दिनों से नई स्ट्रेटजी आ गई, सचिन सावंत आ गए कांग्रेस के नेता, और उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि संदीप सिंह के बीजेपी से बहुत रिश्ते हैं और मोदी फिल्म बनाई, फडणवीस उसको पोस्टर लॉन्च करने गए, और तब से ये बहस का सिलसिला शुरू हो गया है कि आखिर संदीप सिंह किसके ज़्यादा करीब है, बीजेपी के या कांग्रेस के। आज डिबेट में एक प्रेम शुक्ला और सचिन सावंत दोनों आए थे और प्रेम शुक्ला ने कहा कि अगर जांच की जाएगी तो कांग्रेस पर ही आंच आएगी, क्योंकि संदीप सिंह के रिश्ते कांग्रेस से ज़्यादा पुख्ता हैं। मैं आपको बता दूं, संजय निरुपम के साथ अच्छे रिश्ते थे संदीप सिंह के, वो सामने नज़र आया। उसके अलावा उन्होंने शिवसेना के साथ बाला साहब ठाकरे फिल्म उन्होंने बनाई थी, स्मिता ठाकरे से उनके अच्छे रिश्ते थे, और मोदी फिल्म उन्होंने बनाई तो सचिन सावंत ने कहा कि मोदी जो है <clears throat> ये फिल्म चुनी गई है कि कौन बनाएगा, उसमें संदीप को चुना गया तो किसी बड़े नेता से उनका रिश्ता रहा होगा। तो लबो लबाब ये कि संदीप सिंह जो है बिल्कुल अलग थलग पड़ गए हैं, ना उनको कांग्रेस ओन करने के लिए तैयार है, ना बीजेपी, ना शिवसेना, और वो खुद अंडरग्राउंड हो गए हैं। भले ये लोग एक, एक दूसरे पर रस्साकशी करें, क्योंकि बीजेपी पे जब ये आरोप लगाया गया कि संदीप सिंह के बीजेपी से रिश्ते हैं, उनकी जांच होनी चाहिए, सीबीआई को जांच करनी चाहिए, लेटर लिखा गया, तमाम बातें की गई, तब बीजेपी ने सीधे पल्ला झाड़ लिया। उन्होंने कहा संदीप सिंह से हमारा कोई रिश्ता नहीं है। बहरहाल संदीप सिंह के मुद्दे पर कांग्रेस ने और आघाड़ी सरकार ने बीजेपी को घेरने की कोशिश तो की, मगर नाकाम नजर आ रही है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में ज़रूर बताएं। बने रहें हमारे साथ लगातार।